करगिल विजय दिवस पर शहीदों को किया गया नमन। आज करगिल विजय दिवस की गौरवपूर अफसर पर भारती तिबत सीमा पुलिस बल करेरा एवं भूत पूर्व सैनिकों के द्वारा नगर के मुखे पुलिस सहायता केंदर से होकर बीज बंडार रोड नया बस स्टेंड पुराना बस स्टेंड मंशा पूरन हरुमान मंदि साथ पूरानी तेसिल मंगल पांडी की प्रतिमा पर माले आरपड कर दीप रज्वयलन कर समापन किया गया सैनिकों ने माले अरपड कर अपने अपने उद्बोधन दिया भारत माता की जैकारे लगा कर तिरंगा लेरा कर सर्वोच बलिदानों वीरों को नमन कर श्रद्धांजली दी गई भारत तिब्बत सीमा पुलिस बलके सैनिक बूदपूर्व सैनिक मान सिंग फौजी कुलदीप मिश्रा पुषपेंद्र जोसी संजे फौजी सहित आधा सैकड़ा से अधिक लोग उपस्तित हुए संवाददाता संचे गुपता की रिपोर्ट अरभ हुआ था तो हमारे बीर सैनिकों है जिसमें दो नाट की सैना हमारी थी जिनों ने इस युद्द को समरित भाव से अपना सब कुछ नचार करके हमें आजादी दिलाई थी ऐसे हमारे बीर जवानों के प्लक्ष में आज कारकेल के बस मनाये जा रहा है मैं चाहता हूँ कि दो धुट उन सभी हमारे जवानों के लिए मौधारण किया जाए और हमें भावफूर्ट से द्राज ली जाए ऐसा हम सब एक अपनी अपनी जागे खड़े होकर दो धुट का मौधारण राखी बलस मता की बलस मता की बंदे मौत्रम बंदे मौत्रम जो भरा नहीं भावबं से बहरी जिसमें दश्टार नहीं जो बरा नहीं भागों से बाइती जिसका रस्तहाद नहीं वाई हड़ाई नहीं वाई पत्खर है जिसको छुदे से प्यार नहीं उपस्तर समस्त भूदपूर सेनक और मतमान सेनक जाएं कराराने करवासा सभी वुपस्तर समारों में मैं सभी का तहे दे से हर देख स्वागत बनन एव आवन नहीं नंग करता हूँ जैसा कि हमारे साथी बता चुके हैं कि वुदिशन मिन्यार में में कारगे में पाकिस्तान में छोड़ी छिपे अपनी चमीर पर अपनी साथ पर कंजा कर लिया था उसको उनको घंड़ने के लिए उनको खलेडने के लिए उनको बहनने के लिए अपनी जगा छुडाने के लिए अपनी देश की भूमी को छुडा दिया उसके उपलक्ष में एक आप लिवस मनाया जाता है। अब से आप सभी को कारगल विज़ा दिवस की हाथ देख शुडाम लाएं। हमारे देश में बर्स होनी सोनियान में मैं पाकिस्तानी की का रहना हरकत हमारे देश की टाइगर हिल और पिंपन पोश्ट जैसी पोश्टों पे नकारग आत्मक सोच के तहर उन्होंने कपज़े किया जिसको हमारे देश के जवान बड़ी बहात्री से क्योंकि जबकि वो उची पाड़ियों पे बैठे थे 18 अचार फुट के फुट पे बैठे हुगे थे पाकिस्तानी क्योंकि बरप के टेंप में दोनों ही देश की सेनाय नीचे आ जाते हैं लेकिन जैसे की फिलैग मीटिंग में हमारी मीटिंग होती है कि बरप के टेंप में कोई भी देश की सेना बॉडर की और पोश्टों पे नहीं जाए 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 हमारे देश की पोश्टों पे जो रूल रेगुलेशन होता है अंतरपास्टिये रूल रेगुलेशन होता है उसको तोड़ते हुगे और पोश्टों पे कबज़ा कर लिया कब्जा कंडे के पाद जब हमारी टीम को पता चला के देश के सर्यादों को पाकिस्तान ने कब्जे में ले लिया तो हमारे देश के जबानों ने बड़ी बहात्रूई से हमारों सेनिक जीवन बहुत भी महत्मूर होता है देश के लिए आज जो हम खुली हमागा साथ सकते हैं देश के हर चीज लोग तंक और देश की उप्रती की बाद करते हैं तो सिर्फ और सिर्फ देन है तो हमारे देश के बहुत जबानों की देन है मेरे साथियों हमारे देश के जबानों ने जब वहाँ पे क्योंकि पोश्टों पर भोज़न नहीं पोश्च सकता तो हमारे देश के जबानों ने जो हमारे पास कॉल गेट होता है ना कॉल गेट उसको खाके उस देश का योत लड़ा है मेरे साथियों जो क्योंकि वहां भोज़ा नहीं भोजबा रहा था माइनस 34 था वहां पर मानिस 34 में आप एक हैंटा अपनी फ्रीज में हाथ नहीं रख सकते लेकिन वो जवानों को मैं धन्न देता हो उन जवानों को मैं सलूट करता हो कि जनोने माइनस 34 की डिगरी में 18 अचार की भुट की उचाई को फुष्टों पे जाकर पागिस्तान के इरादों को पागिस्तान के नापा के इरादों को धुट किया और देश को 26 जुलाई 1999 को हमने अपने देश के दर्टी को छीना और पागिस्तान को हमने खतेर कीदों की दर्ड़े खतेर के अपने देश को तरंगा बुलंद किया मेरे साथियों आज हमारे हम भूतपूर चैनकों की तरफ से पहली बार ये कारगे पिज़े दिबस के रुप में मनाना जा रहा है अभी साथ हम भूतपूर चैनक गम हैं और क्योंकि किसी ने पहली बार हमारे मिसराजी ने हमारे अदरी कुल्दी मिसराजी ने के लिए भी चुर्दा ताली बाइब